आज मन किया कुछ ऐसा बनाऊँ जो खाने में तो हल्का हो और फ्लेवर्स में एक महकती स्वीटनेस भी हो। तो बन रहा है vegetable stew in coconut milk, Kerala style वाला। Welcome to the channel. शुरू करते हैं लेके एक मीडियम आलू, एक कैरेट, एक टमाटर, तीन से चार चम्मच बॉइल्ड स्वीट कॉर्न, दो से तीन चम्मच बॉइल्ड हरे मटर, दो ग्रीन चिलीज़, चार गार्लिक क्लोव्स, आधे इंच का लहसुन और कुछ करी लीव्स, एक लौंग, एक हरी इलायची, कोर्सली कुटा हुआ ब्लैक पेपर और एक 25 ग्राम का कोकोनट मिल्क पाउडर का पैकेट। गरम करते हैं दो चम्मच टेबलस्पून ऑयल। गरम होते ही ऐड कर देते हैं छोटी हरी इलायची और एक लौंग। थर्टी फोर्टी सेकेंड्स के बाद ऐड कर देते हैं जिंजर गार्लिक। इसे अच्छे से फ्राई कर लेते हैं करीब एक मिनट तक, जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। गोल्डन ब्राउन होते ही इसमें फिर हम ऐड कर देंगे हरी मिर्चें और थोड़ी सी करी लीव्स। ये अब ब्राउन होने लग गया है। इसमें हम ऐड कर देते हैं क्यूब किए हुए आलू और गाजर। ये कच्चे हैं, ये बॉईल नहीं किए हैं पहले। इसमें ऐड करते हैं आधा छोटा चम्मच नमक का। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और गर्म होते ही ऐड कर देते हैं इसमें 100 ml के करीब पानी और ऊपर से ढक्कन लगा के इसे कुक कर लेते हैं तीन से चार मिनट के लिए। हमें इस समय आलू और गाजर को सॉफ्ट करना है। अब ऐड कर देते हैं इसमें बॉईल किया हुआ स्वीट कॉर्न और बची हुई सात से आठ करी लीव्स। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं दो तीन मिनट के लिए। मिल्क पाउडर जो है कोकोनट मिल्क पाउडर, उसमें हम करीब साढ़े तीन सौ एम एल गर्म पानी मिक्स करके अच्छे से फेंट के स्मूथ बना लेंगे और फिर उसे हम इस कढ़ाई में ऐड कर लेंगे। गैस को हम स्लो पे कर देंगे अब कोकोनट मिल्क डालने के बाद। अच्छे से इसे मिक्स करके इसमें डाल देते हैं कोर्सली कुटा हुआ ब्लैक पेपर। अब इसे स्लो पे ही कुक करेंगे, बीच में हम इसे घुमाते रहेंगे। चेक कर लेंगे एक बार गाजर और आलू वो गल गए हैं कि नहीं। गाजर परफेक्ट है, आलू हल्के से कड़क हैं, जो अच्छी बात है, एंड तक कुक हो जाएँगे। अब इसमें हम ऐड कर देते हैं एक टमाटर जो बड़े-बड़े पीसेस में चॉप किया है और इसके हमने अंदर से बीजे हटा दिए हैं। बीजे और जो अंदर जो सॉफ्ट पल्प होता है वो हटा दिया है। इसे अब कवर कर देंगे ढक्कन से और दो मिनट के लिए लो हीट पे पकाएँगे ताकि टमाटर हल्के से सॉफ्ट हो जाए। उनको एकदम गला के पेस्ट नहीं करना है, बस हल्का करना है। उसके बाद हम डाल देते हैं ऑलरेडी बॉईल किए हुए हरे मटर। एक से दो मिनट के लिए इसे बस कवर करके कुक कर लेते हैं ताकि स्वाद आ जाए मटर में भी।
अब ये हो गया है गरम और एकदम रेडी। सॉल्ट वगैरह आप चेक कर लीजिए। गर्मा गर्म है, राइस, ब्रेड, पाव, अप्पम एंजॉय कीजिए। Thank you for watching. Do subscribe.